नमस्कार, राहुल भोज आ गया है बताने के लिए एक जरूरी इंपॉर्टेंट बात जो कि जुड़ी हुई है बिग बॉस के इस चमचमाती दुनिया से। Bigg Boss 17 में Ayesha Khan की एंट्री हो गई है। ये वही Ayesha Khan है जिन्होंने इस बात को क्लेम किया कि Munawar ने उनके साथ शो से जाने से पहले एक महीना संबंध बनाए थे और उसके बाद जाके शो में वो कुछ और क्लेम कर रहे हैं और रियल लाइफ में कुछ और चीजें उन्होंने बोली है। अब Ayesha Khan ने ये तो बात बोल दी, लेकिन कुछ तो ऐसा हुआ है जो कि उनके खिलाफ जा रहा है। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं राहुल भोज। अगर आपने मेरे नए चैनल राहुल भोज कॉमेडी को नहीं देखा है, कमेंट सेक्शन में लिंक पेस्ट कर दिया है, एक बार जाइए, जाके ढेर सारा प्यार बरसा डालिए। Ayesha Khan की अगर बात करें तो Munawar से वो मिलती हैं एक शूट के दौरान, पहली मुलाकात होती है और दूसरी मुलाकात में Munawar उन्हें I love you बोल देते हैं, अकॉर्डिंग टू आयशा। मैं नहीं कह रहा हूं, ये आयशा के वर्ड्स हैं। अब आयशा यहां पर ये कहती हैं कि उस समय Munawar रिलेशनशिप में नहीं था उसके मुताबिक, और नजीला के साथ उसने ब्रेकअप कर लिया था। हालांकि आयशा ने नाम न लेते हुए बात बोली थी और अब वो खुल के नाम खुद Bigg Boss नेशनल टेलीविजन में ले रही हैं। तो उस टाइम पे लोगों ने ये कहा, अरे आयशा जो है Munawar के लिए थोड़ी ना कह रही होगी, अरे आयशा ये थोड़ी ना है, आयशा वो, आयशा ये। तो सब बेसिकली आयशा के ऊपर ही पिटारा फोड़ रहे थे। अब दोस्तों आयशा यहां पर आ गई, आयशा ने नाम ले लिया, सब हक्के बक्के रह गए दोस्तों कि ये क्या, ऐसा भी कर दिया Munawar ने। तो दोस्तों आयशा को उस बात का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को लेकर। जी हाँ, क्या आपको पता है कि आयशा के कमेंट सेक्शन में जाइएगा आप इंस्टाग्राम के, तो आपको गंदी गंदी भद्दी भद्दी गालियां दिखेंगी। जी हाँ, और ये सिर्फ आयशा के साथ नहीं, ये नजीला के साथ भी हो रहा है। नजीला के साथ भी ये बात हो रही है कि उनके कमेंट सेक्शन में गाली गुप्तार चीजें कर रहे हैं लोग, तरह तरह की, की गालियां दे रहे हैं और ये तक बोल रहे हैं कि Munawar को बदनाम क्यों कर रहे हो आप। अब भाई ये कितनी बात सच है, कितनी बात झूठ है, ये तो आयशा और नजीला को बेहतर और कोई नहीं बता सकता। लेकिन ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा कि जब वो एंट्री करेंगी तब Munawar के चेहरे का रंग क्या होगा। वैसे आपको बता दूं दोस्तों, तो सेम ऐसा लॉकअप के दौरान भी हुआ था और हम सबको पता है कि Munawar की एक्स वाइफ और बच्चा था और उस समय ही Munawar का डिवोर्स नहीं हुआ था, लेकिन वो नजीला को डेट कर रहे थे। तो और वो ओपनली आ गए थे कि नजीला को वो डेट कर रहे हैं। तो ऐसे में अब यहाँ पे अगर बात की जाए दोस्तों, तो उनके वाइफ और उनके बच्चे को लोग काफी ज्यादा कह रहे थे, सोशल मीडिया पे उनको थू थू कर रहे थे। और अभी जो है वो, अ, Munawar, नजीला और Munawar फैंस कह सकते हैं या ट्रोलर्स कह सकते हैं उनको। Munawar फैंस तो ऐसा नहीं करेंगे, लेकिन ट्रोलर्स जो हैं वो नजीला को गाली गुप्तार कर रहे हैं और आयशा को गाली गुप्तार कर रहे हैं सोशल मीडिया पे।
अब आपको क्या है कहना है इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलता हूँ। और हाँ, यहाँ पे कैरेक्टर एसेसिनेशन बहुत हो रहा है। अब देखते हैं कौन सही कौन गलत।